आठवी कक्षा की विज्ञान विशे की इस ओनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। हम अपने चारों तरफ बहुत सारी वस्त्वों को देखते हैं। कुछ जीव और कुछ निरचीव। जीवित जन्तु प्राणियादी वो सारे आकार में बहुत बड़े होते हैं और कुछ आकार में बहुत छोटे होते हैं। इतने छोटे कि हम उनको अपनी नंगी आखों से अर्था बगैर किसी यंत्र की सहायता से नहीं देख पाते। जीव कहलाते हैं। उनको हम सुक्षम दर्शी आदी यंत्रों से देख पाते हैं। वो हमारे चारों तरफ लगभग हर जगह पे होते हैं। इसके अलावा पिछली कक्षाओं में हमने अनेकों पदार्थों के अपगटन के बारे में पढ़ा। जैसे हम कूडा, कच्रा, आदी, जैसे सबजियों के छिल के आदी मिट्टी में दबा देते हैं। तो कुछ दिन बाद वो अपगटित होकर खाद का रूप धारन कर लेते हैं। सुक्षम जीव दही में भी होते हैं। सुक्षम जीव आप पानी में भी पा सकते हैं। सूक्षम जीवों को सामान्य तया चार मुख्य वर्गों में बाटा जा सकता है जीवानू, कवक, प्रोटो जोवा और सैवाल ये कुछ सामान्य शूक्षम जीव हैं इनके चित्र आप अपनी पाठे पुस्तक में देख सकते हैं यहाँ पे यह चित्र स्पाइरल जीवानू का है यह एक सूक्षम जीव है यह चित्र छड़नुमा जीवानू का है यहाँ पे आप अमीबा और पैरामीसियम सूक्षम जीवों को देख सकते हैं यह स्पाइरोगाईरा है और साथ में एक और सुक्षम जीव जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है यह कलेमाईडोमोनास है यह सुक्षम जीव राइजोपस ब्रेड मोल्ड के नाम चा जानते हैं यह सुक्षम जीव पैनी सिलियम है और यह एसपर जीलस है यहाँ पर हमन कुछ सूक्षम जीवों के चित्र देखे इसके अलावा विशानु भी सूक्षम जीव होते हैं अभी अभी आपने वेक विशानु का नाम सुना है जिसको COVID-19 के नाम से जाना गया इस विशानु याने की वायरस वायरस भी सूक्षम होते हैं परंतु ये अन्य सूक्षम जीव को जिवानू पोधे अथवा जन्तु कोशिका में गुरन करते हैं यहां पे यह जो चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं यह विशानू का चित्र है यहां पे यह एक और विशानू है तो यहां पे यह दोनों चित्र विशानू के हैं मनुष्य में कुछ सामान्य रोग जैसे ज जुखाम, इन्फ्लोएंजा जिसको फ्लू में कहते हैं एवं अधिकतर खासी विशानु दवारा होते हैं कुछ विशेश रोग जैसे पोलियो खसरा भी विशानु दवारा होते हैं और जैसा मैंने अभी आपको बताया कि COVID-19 की जो महामारी है वहे भी सुक्षम जीव एक परकार के विशानु दवारा ही फैली है अतिसार एवं मलेरिया प्रोटो जोवा दवारा होते हैं टाइफायर और टीबी जिसको शैरोग भी कहते हैं यह जीवानु दवारा होते हैं तो क्या सूक्षम जीव हमें सिर्फ नुक्षान पहुंचाते हैं या हमें बिमार करते हैं क्या वो हमारी कोई सहायता नहीं करते तो इसका उत्तर है नहीं सुक्षम जीव बिमारियों के अलावा हमारे मित्र भी होते हैं वो हमारी अनेको कारियों में सहायता करते हैं जैसे सुक्षम जीवो दवारा ही दूद को दही में बदला जाता है इसके अलावा गले शड़े पदार्थों का अपगटन करने में भी वो हमारी सहायता करते हैं जिससे हम अपने खेत के लिए खाद बना सकते हैं इस प्रकार के सुक्षम जीवों को मित्रवत सुक्षम जीव कहा जाता है प्राचीन काल से ही सुक्षम जीवों का उपयोग अलकोहल बनाने में किया जाता रहा है परियावर्ण को स्वच रखने के लिए भी इनका उपयोग किया जाता है उदहरन के लिए कार्बनिक आवसेस्ट, सबजियों के छिलके, जन्तु आवसेस, विस्था, इत्यादी का अपगटन जीवानों द्वारा किया जाता है तथा हानिरहित पदार्थ बनते हैं समण कीजिये, जीवानों का उपयोग ओस्धी उत्पाधन एवं क्रशी में मर्दा की उर्वर्तावें व्रधी करने में भी किया जाता है जिससे नाइट्रोजन का स्थ्री करण होता है इसके अलावा दही या ब्रेड का बनना सुक्षम जीवों के कारण ही बन पाती है कैसे होता है आईए इसके बारे में जानते हैं दही में अनेक सुक्षम जीव पाए जाते हैं जिनमें लैक्टो बेसिल्स नामक जीवानू परमूख है जो दूद को दही में परिवर्थित कर देता है वहे दूद में जनन कर उसे दही में परिवर्थित कर देते हैं जीवानू पनीर, अचार एवं अनेक खाद्यपदार्थों के उत्पादन में सहायक है रवा जिसको सुजी भी कहते हैं इडली एवं भटूरे का एक महतोपूर्ण संगटक दही है, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं, ऐसा क्यों है, जिवानों एवं येस्ट, चावल के आटे के किन्वन में सहायक होते हैं, जिससे इडली एवं डोशा बनता है, अपने हलवाई को अनेको मिठाईया बनाते हुए जैसे जलेवी आदी, वहें खमीर दवारा मेदा को उठाया जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, येस्ट पाउडर के साथ मेदा जो मिलाया जाता है, जैसे उसमें मिलाते हैं, तो कुछ देर बात वहाँ खमीर उठता है, तो इस तरह से वहें फूल जाती है, जिसके का कारबंदी है, येस्ट तिवर्ता से जनन करके सौसन के दोरान कारबन डायाकसाइड उत्पादित करते हैं, गैस के बुलबुले खमीर वाले मैदे कायतन बढ़ा देते हैं, यहाँ बेकिंग उद्योग में येस्ट के उपयोग का आधार है, जिसमें ब्रेड, पेस्ट्री, केक, आधी बनाये जाते हैं, सुक्षम जीवों का वानिजिक रूप से भी उपयोग होता है, आइए सुक्षम जीवों के वानिजिक उपयोग के बारे में जानते हैं, बडे स्थर पर एलकोहल, सराब, एवन ऐसिटिक ऐसिड के उत्पादन में सुक्षम जीवों का चावल एवं फलो के रस्में उपस्थित प्राकरतिक सरकरा में यीश्ट द्वारा एलकोहल एवं स्राब का उत्पाधन किया जाता है। चीनी के एलकोहल में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को किनवन अथ्वा फर्मंटेशन कहते हैं। लुई पाश्चर ने किनवन की खोज 1857 में की। सूक्सम जीवों को ओस्धियों के रूप में भी इस्तमाल किया जाता है। यानि कि ओस्धिया बनाने के लिए भी इन सूक्सम जीवों का उपयोग होता है। जब कभी आप बिमार पड़ते हैं तो डाक्टर आपको पैंसलीन का इंजेक्शन देते हैं। अथ्वा कई अन्य पर्तिजैविक गोली अथ्वा कैपसूल देते हैं। इन ओस्धियों का श्रोत सूक्सम जीव हैं। ये बिमारी पैदा करने वाले सूक्सम जीवों को नस्ट कर देती हैं। अत्वा उनकी व्रध्धि को रोक देती हैं। इस प्रकार की ओस्धिको पर्तिजैविक अत्वा एंटीबायोटिक कहते हैं। आजकर जीवानू और कवक से अनेक परतिजैविक ओस्धियों का उत्पाधन हो रहा है। स्ट्रेप्टोमाईसीन, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाईसीन, समान्य रूप से उप्योग कीजेने वाली परतिजैविक हैं, जिने कवक एवं जीवानू से उत्पाधित किया जाता है, किसी विशिष्ट परकार के सुक्षम जीव का समवर्धन करके परतिजैविक का उत्पाधन किया जाता है, जिने अनेक रोगों की चिकित्सा में उप्योग में लाते हैं। इस प्रकार से एंटी बायोटिक्स का निर्मान किस प्रकार सुरुक हुआ आए इसको भी जानते हैं सन 1929 में अलेकजेंडर फ्लेमिंग जीवानु रोगों से बचाव हेतु एक संवर्धन पर परियोग कर रहे थे अचानक उन्होंने संवर्धन तर्स्तरी पर हरे रंकी फफुंद के छोटे विजानु देखे उन्होंने पाया कि यह फफुंद जीवानु की वृध्धी को रोकते हैं यह तथ्य पाया कि बहुत सारे जीवानु फफुंद दवारा मारे गए इस परकार फफुंद से पैनिसलीन बनाई गई पैनिसलीन आरंभिक एंटिबायोटिक है जिसको अनेको परकार की बिमारियों के इलाज के लिए उपियोग किया जाता है इसके अलावा पसु आहार एवं कुकुट आहार के अंदर भी परतिजाविक मिलाए जाते हैं जिससे उनके अंदर फैलने वाली बिमारियों को रोका जाता है क्या इस परकार से बिमारियों को रोकने का और भी कोई तरीका हो सकता है तो आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों को आप भी जब छोटे से बच्चे थे तो आपको भी टीके लगाए जाते थे जिसको टीका या वैक्सीन कहते हैं अभी भी आप देख रहे होगे कि करोना वाइरस से बचने के लिए भी COVID-19 से बिमारी से बचने के लिए भी टीके लगाए जा रही है जिसको वैक्सीनेशन कहते हैं टीका करण या वैक्सीनेशन यह टीके क्या है किस प्रकार से लगाए जाते हैं और यह हमारी किस प्रकार सहायता करते हैं आईए इस बात को समझते हैं जब रोग कारक सुक्षम जीव हमारे सरीर में परवेश करते हैं तो उनसे लड़ने के लिए हमारा सरीर परतिरक्षि उत्पन करता है शरीर को यह भी स्वन रहता है कि वहीं सुक्षम जीव अगर हमारे सरीर में उन्हे परवेश करता है तो उससे किस प्रकार लड़ा जाए अत्य है यदि मृत अथ्वा निस्क्रिय सुक्षम जीवों को स्वेश्ट व्यक्ति के सरीर में परविश्ट कराया जाए तो सरीर की कोशी काएं उसी के अनुसार लड़ने के परतिरक्षी उत्पन करके रोक कारक को नस्ट कर देती हैं यह परतिरक्षी हमारे सरीर में सदा के लिए बनी रहती हैं तथा रोक कारक सुक्षम जीव से हमारी सदा के लिए सुरक्षया होती है हैजा, छे, चेचक, हेपटाइटिस, आदी बिमारियों को टीके दवारा रोका जा सकता है आजकल भी जैसा आपने अपने चारो तरफ या टीवी में, न्यूजपेपर में या अपने आसपास देखा होगा कि COVID-19 को रोकने के लिए भी टीका करण किया जा रहा है टीका करण का एक बड़ा अभियान अपने भारतवर्ष में भी आपने सुना होगा वह है पल्स पोलियो पोलियो की खुराक लगबग हर बच्चे को 5 साल तक के हर बच्चे को दी जाती है वह कहावत भी आपने इसके साथ सुनी होगी कि सुरक्षा चक्कर तूटने न पाए एक भी बच्चा छूटने न पाए वह है क्यों? क्योंकि उससे सूक्षम जीव जोकि पोलियो का स्विशानू है उसका संचरण नहीं हो पाएगा और हम उसको समूलनस्ट कर पाएगे मृदा में नाइट्रोजन का संवर्धन होता है तथा उसकी उर्वर्ता में व्रत्धी होती है इन्हें सामान्यतया जैविक नाइट्रोजन स्थ्रीकारक कहते हैं आईए इनके चित्र देखते हैं यहां पे यह चित्र नाइट्रोजन स्थ्रीकारक साइनो बैक्टीरिया एक नीले हरे सैवाल का है। सुक्षम जीव परियावर्ण के सुध्धी करण में भी हमारी सहायता करते हैं। वह गले सड़े अथ्वा अपसिस्ट पदार्थों का अपगटन कर देते हैं। जिसके पस्चात वह मिट्टी में मिल जाते हैं और वो सदा के लिए वहाँ पे नहीं र रहता है। कुछ बड़े पसू, पक्षी आदी जब मर जाते हैं तो वो सड़ने लगते हैं। उनका अपगटन भी सुक्षम जीव दवारा ही किया जाता है। जिससे वह जल्दी ही मिट्टे में मिल जाते हैं। और इस प्रकार से सुक्षम जीव हमारे वहतावर्ण को साफ सुतरा रखते हैं। इतने फायदों के साथ साथ कुछ सुक्षम जीव हानिकारक भी हैं। हानिकारक सुक्षम जीव के बारे में जानते हैं। सुक्षम जीव अनेक परकार से हानिकारक हैं। कुछ सुक्षम जीव मनुष्य जन्तवों एवं पोधों में रोग उत्पन करते रोग उत्पन करने वाले ऐसे सूक्षम जीवों को रोगाणू अथ्वा रोग जनक कहते हैं। कुछ सूक्षम जीव, भोजन, कपड़े एवं चमडे की वस्तों को संदूसित कर देते हैं। आईए उनकी इन हानी कारक गतिविदियों को और अधिक जानने का परियास करते हैं। होने वाले ऐसे रोग जो एक संकर्मित व्यक्ति से दूसरे संकर्मित स्वस्थ व्यक्ति में वायू, जल, भोजन अत्वा काईक संपर्क दवारा फैलते हैं, संचर्णिये रोग कहलाते हैं। इस प्रकार के रोगों के कुछ उधाहरन हैं, हैजा, सामान्य सर्दी जुखाम, चिकन पॉक्स, एवं छैरों। जब जुकाम से पीडित कोई व्यक्ति छीकता है, तो बहुत ही छोटे-छोटे सुक्सम जीव वायू मंडल में फैल जाते हैं। और जब कोई स्वस्थ व्यक्ति उस वायू मंडल में उसके आसपास के छेत्र में सांस लेता है तो वह सुक्सम जीव उस व्यक्ति के अंदर उसकी वह सांस ले रहा है तो उस व्यक्ति के अंदर परवेश कर जाते हैं और इस प्रकार से एक स्वस्थ वेक्टी भी बीमार हो जाता है, यानि कि वुस बीमार वेक्टी जिसने चीका, उसकी वजह से सूक्सम जीव एक स्वस्थ वेक्टी के अंदर भी चले गए. COVID-19 के केस में भी आपने ऐसा ही देखा होगा, कि वहाँ पे मास्क लगाने के लिए कहा जाता है, क्यों? क्योंकि वह कुछ सूक्सम जीव अगर कोई वेक्टी चीकता है, तो मास्क के कार्ण वह वायू मंडल में नहीं आ पाएंगे, और इस परकार वह फैलेंगे नहीं. तो इस परकार जब भी चीकें, तो मुँ के उपर रुमाद जरूर रखें, ताकि वह सूक्सम जीव वायू मंडल में ना पैल सकें. कुछ कीट एवं जन्तु ऐसे भी हैं, जो रोग कारक सूक्सम जीवों के रोग वाहक का कारिय करते हैं. घ्रेलू मक्षी इसका एक उदाहरण है, मक्षी कूडे एवं जन्तु अपसिस्ट पर बैठती है, रोगानू उसके सरीर से चिपक जाते हैं, जब मक्षी बिना ढहके भोजन पर बैठती है, तो रोगानू का स्थानांतर्ण संभाव है, जो भी व्यक्ति ऐसे संदूशित भोजन करेगा, उसके बिमार पढ़ने की संभावना है, अतै यह सलाह दी जाती है कि भोजन को सदा ही ढखकर रखा जाए, बिना ढखे भोजन को खाने से बचना चाहिए, मादा एनाफलीज मक्षर इसका अन्योधारन है, मक्षर प्लाजमोडियम का वाहक है, प्लाजमोडि जित्र मादा एनाफलीज मक्षर का है, हम मलेरिया अत्वा डेंगु के उपर नियंतरन किस प्रकार से कर सकते हैं, आइए जानने का प्रियास करते हैं, सभी मक्षर जल में उत्पन होते हैं, हमें पानी को कहीं भी रुका नहीं रहने देना चाहिए, कूलर, टाइरों एवं फूलदानों इत्यादी में कहीं भी जल को एकत्र नहीं होने दें, अतै अपने आसपास के स्थानों को स्वच एवं सुस्क रखकर हम मच्षरों को पैदा होने से रोक सकते हैं, ऐसे उपायों की सुची बनाने का प्रियास कीजिए, जिसे अपना कर मलेरिया को फैलने से रो मनुष्य में होने वाले कुछ अन्य सामन्य रोग, उनके फैलने और रोकने के उपायों के लिए भी एक सारणी आपकी पाठ्य पुष्टक में दी हुई है, आईए उस सारणी को देखते हैं और उससे फैलने वाले रोगों और उनके उपचार और उनकी रोक्थाम के तरीक मानों के अंदर जो रोग है वो यहां पे रोग कारक सुक्सम्जीव यहां पे संचरन का तरीका और जो सबसे आखिरी कोलम है उसमें बचाओ के उपायों के बारे में बताया गया है यहाँ पे मानो रोग जिसमें 6 रोग, खसरा, चिकन पॉक्स, पोलियो ये सभी रोग हैं इन में से 6 रोग जिवानु दवारा होता है और इसके संचरन का तरीका है वाई बाकी अन्य रोग सभी वाईरस के कारण होते हैं और इनके संचन का तरीका वाईयू या सिधे संपर्क में आना या जल्दवारा होता है उलियो का रोग वाईयू या जल्दवारा होता है इससे कैसे बचा जा सकता है रोगी को पूरी तरह से अन्य व्यक्तियों से अलग रखना रोगी की व्यक्तिगत वस्तुओं को अलग रखना उचित समय पर तीका करण अगर हम ये उपाय अपनाते हैं तो इस प्रकार से इस तरह के रोगों को फैलने से रोगा जा सकता है अन्यरोग हैं हैजा, टाइफाई ये दोनों ही जीवाणों के कारण होते हैं हैजा जल या भोजन के कारण फैलता है और जो टाइफाई वो जल के कारण होता है इसको व्यक्तिकत स्वच्चता एवं अच्छी आदतों को अपनाने से रोका जा सकता है भली भाती, पके भोजन, उबला पेजल एवं टीका कर्ण द्वारा भी रोका जा सकता है Hepatitis A यह वाइरस द्वारा फैलता है और जल इसका माध्यम है उबले हुए पेजल का उपयोग करके या टीका कर्ण द्वारा इसको रोका जा सकता है Malaria, प्रोटो जवादवारा फैलता है, मच्छर इसके वाहक है तो उससे बचने के लिए मच्छरदानियों का उपयोग करें मच्छर बगाने वाले रसायनों का उपयोग करें, कीट नासकों का छिड़काव, एवं मच्छर के परजनन को रोकने के लिए जल को किसी स्थान पर एकत्रित ना रहने दे अगर हम इस तरह के कुछ उपय अपनाते हैं तो हम विभिन परकार की बिमारियों से बच सकते हैं और इन सभी में हमने देखा कि कहीं न कहीं वहें वायू, जल, भोजन, आदी के द्वारा फैलते हैं तो इस परकार से हमें जल को हम गरम करके पी सकते हैं, उसको जिवानु रहित या विशानु रहित करके पी सकते हैं, उसके लिए जल को उबाला जाए वायू को श्वच्छ रखने के लिए हम कोशिस करें कि अपने मुँपर अगर आपको किसी परकार के बिमारी है तो कपड़ा बांध के रखें, या बाहर कहीं भी निकलें तो कपड़ा बांध के निकलें उसके साथ जो भोजन है उसको आप पूरी तरह से पका कर खाएं, उसके अंदर जो अनेको परकार के सुक्षम जीव हैं, वो नस्ट हो जाते हैं तो यह कुछ सुक्षम जीवों से होने वाले फाइदे और नुक्षान थे हमने यहाँ पे सीखा कि किस परकार से हम सुक्षम जीवों से होने वाली बिमारियों से भी बच सकती हैं तो आपको जो इस वीडियो में सारणिया बनाने के लिए कहा गया है वो सारी सारणिया अपने चारो तरफ जो भी वस्तुए हैं उनको देखते हुए अपने चारो तरफ के वातावन को देखते हुए बनाने का प्रियास कीजिए और अंतत जो आपको अंतमे सारणी समझाई गई है इसको अपने मित्रों, अपने परीचितों, अपने परिवार के सदस्यों के साथ भी साजा करें ताकि वो भी इस प्रकार की बिमारियों से बच सकें तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद